Guys, hope you are good. Myself Dr. Tripathi with you, and we are discussing this question, question number 16 from NCERT book, exercise 9.2, and the chapter is sequence and series. और आप क्वेश्चन देख लें, क्वेश्चन है between 1 and 31 m numbers are inserted. 1 और 31, 1 यहाँ 31 वहाँ, उसके बीच में m, बीच में नंबर्स, कोई भी नंबर्स नहीं, उनको कहेंगे A1, A2, A3, AM, ऐसे नंबर्स इंसर्ट करेंगे such that the resulting sequence becomes an AP। ऐसे नंबर्स इंसर्ट करेंगे कि रिजल्टिंग जो सीक्वेंस है वो एक AP बन जाए। तो जैसे हमने मान लिया कि let the numbers be, जो सॉल्यूशन है, ये सॉल्यूशन स्टार्ट कर रहे हैं हम, और let the numbers be, कैसे नंबर्स हैं, A1, A2 up to AM। क्या क्या दिया है फिर आगे भी तो देखें अपन, ये नंबर्स है और ये नंबर्स जब इंसर्ट कर देंगे 1 और किसके बीच में इंसर्ट करना है, 31 के बीच में, तो देयरफॉर तो वो एक एपी बन जाएगी। और कैसी एपी बनेगी, वो जो एपी बनेगी उसका ध्यान से देखो कि ratio of seventh मतलब ratio of seventh मतलब A7 and m-1th numbers, जो नंबर्स हमने इंसर्ट किए ये नंबर्स, इनमें से जो सेवेंथ नंबर है यानी A7, जो इनमें से m-1th number है तो ये mth है, इससे पहले वाला am-1, उसका रेशियो 5:9 है, ऐसा हमको दिया हुआ है। तो पहले हमने क्या करना है, first of all numbers select करना है, नंबर्स इंसर्ट करना है, किसके बीच में, 1 और 31 के बीच में ये नंबर्स इंसर्ट कर दिए। अब ये क्या बन गई, is an AP। Numbers जैसे इंसर्ट कर दिए तो ये क्या बन गई, एक एपी बन गई। अब इस एपी में जो A7 है, A7 है मतलब सेवेंथ नंबर और इससे पहले वाला am-1th, उसका रेशियो 5:9 है। उसको अगर 5:9 से इक्वेट कर देंगे तो हमारे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, m की वैल्यू आ जाएगी, वो वैल्यू ही निकालना है। तो ये क्या है आपका, इसको बोलेंगे आप फर्स्ट टर्म, इसको क्या बोलेंगे आप, लास्ट टर्म। ये टोटल टर्म्स गिनती कर लें आप, ये टोटल टर्म्स यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी हो गई, तो ये टोटल टर्म्स हैं, टोटल टर्म्स हो गई आपके पास m plus 2। M तो बीच में आपने इंसर्ट की, और जो दो ये एक्सट्रीमिटीज़ हैं, दो जो एक्सट्रीम्स हैं, ये दो एक्सट्रीम्स को अगर मिला लेंगे तो ये m plus 2 हो गई। तो जो हमारा फॉर्मूला है दोस्तों, फॉर्मूला कौन सा है? वो जो फॉर्मूला है लास्ट टर्म का formula, last term is equal to क्या होता है, a plus first term plus number of terms, number of terms, मैं इसको रब कर देता हूँ, यहाँ से लिखते हैं हम। जो आपका फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है, last term is equal to first term plus number of terms minus 1 into common difference d। तो लास्ट टर्म क्या है इसकी, 31 है, फर्स्ट टर्म क्या है इसकी, 1 है, नंबर ऑफ टर्म्स क्या है इसमें आप देख सकते हैं m plus 2 है, माइनस 1 इंटू डी, ये 1 यहाँ ट्रांसफ़र कर दें, 31 माइनस 1 और ये हो जाएगा m plus 1 times d, तो आ जाएगा 30 upon m plus 1 is equal to d, ये d की वैल्यू आ जाएगी। अब आपको क्या दिया है कि a7 और am minus 1, तो आप देखें कि a1 क्या होगा, a1 कौन सी टर्म है, आप देखो ये फर्स्ट टर्म है, ये a है, तो a1 कौन होगा, a plus d, a2 कौन होगा, a plus 2d। ये जब ये a है तो a plus D ये होगा, तो यहाँ देखो यहाँ 1 लिखा है और यहाँ पे a plus 1d है, a2 लिखा है, ये a plus 2d है, ये कौन सी होगी, a plus 3d। तो आपकी जो a7 होगी वो क्या होगी दोस्तों, a plus 7d। तो गिवन क्या है आपको, गिवन है a7 upon a m minus 1 is equal to 5/9। A7 क्या होगा आपका, a7 होगा a plus 7d, 6d नहीं आएगा। यही एक बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है क्योंकि a1 जो है वो सेकंड टर्म है और नंबर पहला है। जैसे आपने मैंने अभी आपको समझाया, तो आप इसमें लेकर इसको भी लेकर के बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। और a plus ये होगा a plus m minus 1d, a plus m minus 1d, ये जो है ये अरिथमेटिक मीन्स है, ये टर्म नहीं है। टर्म अगर देखेंगे तो ये तो एट्थ वाली टर्म होगी, ये वाली टर्म होगी m minus, ये वाली टर्म होगी mth term. तो is equal to कितना है आपके पास, is equal to है 5/9। अब आप d की वैल्यू रखें, लेकिन उससे पहले अगर आप चाहें तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो काफ़ी कुछ ये रिड्यूस हो जाएगा। तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 9a plus 9 7 जा 63d is equal to, अब इसको इधर भेज देंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों 5a plus 5 into a और 5 इंटू this, तो 5md minus 5d, 5 into md minus 5d। और अब उसको थोड़ा बहुत ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, 5a को यहाँ ट्रांसफ़र कर लेते हैं, d वाली चीज़ों को उधर ले जाते हैं। तो देखिएगा आपके पास हो जाएगा 9a minus 5a is equal to 5 md minus 5d minus 63d, और अभी d की वैल्यू भी रखना है हमें, तो ये हो जाएगा आपका 4a is equal to, इसमें से आप चाहें तो d common ले ले, तो पहले कैलकुलेट कर लेते हैं, 5m minus 5 minus 63 minus 68 हो जाएगा ये, तो माइनस 68 और d ले लिया हमने कॉमन, d की वैल्यू आपको देख रहे हैं 30 अपॉन m plus 1 है, तो ये यहाँ पर रख देते हैं। तो देखिए कि क्या होगा, d की वैल्यू यहाँ रख देंगे अब, तो 4a is equal to आपके पास आ गया 5m minus 68 और d का वैल्यू, तो d की वैल्यू है आपकी 30 अपॉन m plus 1, और a का भी वैल्यू रख दें, a का वैल्यू कितना है आपके पास, तो a जो थी वो फर्स्ट टर्म थी, a की वैल्यू 1 रख दें यहाँ पे, तो ये हो जाएगा 4 इंटू 1, तो यहाँ पे a की वैल्यू रख दी और ये d की वैल्यू रख दी। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो 4 into m plus 1 is equal to 5m minus 68 into 30, ये 4 से कैंसिल हो जाएगा, 2 2 जा 4 और ये 2 से कैंसिल हो गया 15 टाइम्स। अब आप इसको ओपन कर लें, बस बिल्कुल आसान काम है, बिल्कुल साथ में बने रहेंगे, देखते रहेंगे, सब कुछ आ जाएगा आपको। कॉन्फिडेंस की जीत होती है और मेहनत काम आती है। 15 into 5 75 minus 68 into 15, तो ये आपके पास आ गया, ये 75m, extremely sorry, ये हो जाएगा आपका 75m। अब आप m वाली टर्म को इधर ले लें, इसको उधर ले लें, तो ये हो जाएगा आपके पास 2 प्लस 68 इंटू 15 75m minus 2m, तो ये आपकी वैल्यू आ गई 73m। और इसे कैलकुलेट कर लेते हैं, 68 इंटू 15 की वैल्यू तो 68 इंटू 15 की वैल्यू कैलकुलेट कर लें, प्लस 2 उसमें ऐड कर देंगे और 73 से फिर उसको डिवाइड कर देते हैं। तो 68 इंटू 15, 68 इंटू 15 को आप ऐसा भी लिख सकते हो, अगर आप बहुत जल्दी करना चाहते हो तो ऐसा लिख दे 70 माइनस 2 इंटू, तो 15 इंटू 7, तो ये हो जाएगा 1050, 1050 माइनस, अब इसमें से क्या कर देंगे आप 15 2 या 30, इसमें से जब 30 माइनस कर देंगे तो ये 20 हो जाएगा आपका, तो ये आ जाएगा आपका 1020, और उसमें 2 ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा 1022, और 1022 को आप 73 से डिवाइड कर दें तो m की वैल्यू आ जाएगी आपके पास 1022 और डिवाइडेड बाय 73। इसको डिवाइड कर देते हैं तो कैलकुलेटर से डिवाइड कर देते हैं, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड डिवीजन है। तो ये देखिए कैलकुलेटर से इसको डिवाइड कर दें और आपका आंसर आ जाएगा। आपने कर दिया हो तो बहुत अच्छी बात है। तो फिर आप खाली बैठे हो तो चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और मैं डिवाइड कर देता हूँ 1022 डिवाइडेड बाय 73, ये आ गया दोस्तों 14। तो ये m का वैल्यू है, ये आपका आंसर बना, ठीक है। तो ये आपका आंसर है और होप कि आपने चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया होगा, दोस्तों तक बात पहुंचा दी होगी। क्वेश्चन ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, आपने एंजॉय किया होगा निश्चित तौर पे और काफ़ी सरलता से समझा होगा। और मेरी बेस्ट विशेष हैं, आप चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें। मेरा इतना ही मैसेज है, दोस्तों तक पहुंचाते रहें। मेरा व्हाट्सअप नंबर ये है, कोई भी डाउट हो, डिफ़िकल्टी हो तो आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स पे कमेंट लिखना चाहें तो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख सकते हैं। Wish you all the best.